Rana chemistry classes में आपका स्वागत है। प्रीवियस लेक्चर में जो हमारा लेक्चर फर्स्ट है उसमें हमने बात कर ली थी अल्कोहल्स और अल्कोहल्स के क्लासिफिकेशन की। उसी क्रम में फिर हम आगे बात की थी क्लासिफिकेशन ऑफ monohydric alcohol और उसके मोनोहाइड्रिक alcohol जो है उसका primary monohydric alcohol, secondary, tertiary, allylic, benzylic और विनाइलिक। अब हम बात करेंगे इनकी डिटेल की। तो इसमें सबसे पहले जो हम स्टार्ट कर रहे हैं जो मोनोहाइड्रिक monohydric alcohol का जो पहला टाइप है primary monohydric alcohol, तो उसी पर हम बात करने जा रहे हैं primary monohydric alcohol. तो आप सब लोग देख लीजिएगा कि primary monohydric alcohol, तो जहाँ पर primary monohydric alcohol का जैसे ही बात आए आपके दिमाग में आना चाहिए C H two O H group. ध्यान रखिएगा कि इसको ऐसे पहचानते हैं, थोड़ा सा हम आपको बताना चाहेंगे कि कुछ ग्रुप की सहायता से इनको हम कैसे पहचानेंगे। तो ये थोड़ा सा आप लोग देख लीजिएगा कि जहाँ पर आपको primary monohydric alcohol की बात आ जाए, primary monohydric alcohol, तो ध्यान रखिएगा कि C H two O H primary monohydric alcohol, C H O H secondary और सी ओ एच टर्सरी। ये ध्यान रखिएगा कि C H two O H group दिखाई दे, प्राइमरी आपका alcohol होगा, ये आपका सेकेंडरी alcohol होगा और ये आपका टर्सरी होगा। ओके, तो इसी क्रम में हम इसकी डेफिनेशन कैसे लिखेंगे, तो जिन alcohol में O H group primary carbon atom से जुड़ा होता है प्राइमरी alcohol कहलाते हैं। अब कुछ लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि सर ये प्राइमरी क्या होता है, तो इस पर हम बात करने जा रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा इसका जो एग्जाम्पल लेंगे पहला, ठीक है, वो पहला एग्जाम्पल हम कुछ ये लेंगे C H three C H two O H. Clear? इसको इसलिए लिया, इससे आपको थोड़ा सा अच्छे से समझ में आएगा कि है क्या। जैसे हमने ये एग्जाम्पल ले लिया एथिल alcohol का है, ठीक है, तो आप देख रहे हैं कि O H group लगा तो alcohol तो हो गया। अब आप देखिएगा कि जैसे ये वाला कार्बन लें, इस कार्बन का अटैचमेंट, इस कार्बन का अटैचमेंट इस वाले कार्बन से है, यानी कहने का अर्थ है कि बे alcohol जिनमें O H group primary carbon atom से जुड़ा है, यानी ये वाला जो कार्बन है ये प्राइमरी कार्बन एटम है। ये कौन सा कार्बन है? ये primary carbon atom atom primary carbon atom है, क्योंकि इसका अटैचमेंट इस वाले कार्बन से है। क्लियर? यानी केवल एक कार्बन से। सबसे पहले आपको O H लेना है, O H किस कार्बन से जुड़ा है वहां पे उंगली को रखना है और फिर देखना है कि वो कार्बन कितने कार्बन से जुड़ा है। ये वाला कार्बन एक कार्बन से जुड़ा है, इसलिए इसको क्या कहेंगे, प्राइमरी कार्बन एटम। ओके, ऐसे और एक एग्जाम्पल उठा लो, एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं, जैसे सी एच थ्री ले लो, सी एच टू ले लो, सी एच टू ले लो और O H ले लो। ठीक, तो करना क्या है, सबसे पहले आप O H को पकड़ना है, O H के, के बगल में जो पड़ोसी कार्बन उसको पकड़ लेना है, इसको पकड़ लिया है। अब इससे पूछेंगे कि भैया तुम कितने कार्बन से जुड़े हो, तो ये कहेगा कि भैया हमारा जो अटैचमेंट है इस वाले कार्बन से है।
इस वाले कार्बन से, तो ये वाला जो कार्बन हो गया ये क्या हो गया आपका, इसके लिए क्या हो गया आपका, ये प्राइमरी कार्बन हो गया। लेकिन अगर इससे पूछेंगे तो इसका अटैचमेंट इससे भी, इसका अटैचमेंट इससे भी है, तो सेकेंडरी हो जाएगा। क्लियर। फिलहाल हम प्राइमरी की बात कर रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा कि वे alcohol जिनमें O H group primary carbon atom से जुड़ा होता है, तो O H है, इसका अटैचमेंट इस वाले कार्बन से। अब इस वाले कार्बन को देखेंगे किससे जुड़ा है, ये केवल इस एक से जुड़ा है, तो ये वाला आपका क्या हो गया, प्राइमरी कार्बन एटम। ओके, ऐसे तमाम बहुत सारे एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेंगे। तो ये आपका हो गया primary monohydric alcohol. अब इसी क्रम में हम आगे बढ़ते हैं, अब हम ले रहे हैं secondary monohydric alcohol. तो सेकेंड पॉइंट आप लोग डाल लीजिएगा सेकेंडरी, इसको थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में ऐसे भी लिख लेते हैं, secondary monohydric alcohol. बस मोनोहाइड्रिक वर्ड लगेगा, एक आएगा इसमें O H, तो secondary monohydric alcohol. तो नेक्स्ट हेडिंग आप लोग डाल लीजिए कॉपी पे, secondary monohydric alcohol. क्या डालेंगे आप लोग, secondary monohydric alcohol. तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे C H two O H और यहाँ पे आपका ग्रुप दिखाई देगा सी एच ओ एच। तो बहुत अच्छे से समझिएगा कि ये आपका हो गया secondary monohydric alcohol और ऊपर वाला आपका क्या था, primary monohydric alcohol. अब आप ऐसे देखेंगे कि जिनमें सी एच ओ एच दिखाई दे वो आपका हो जाएगा secondary monohydric alcohol. क्या हो जाएगा आपका, secondary monohydric alcohol. तो अगर आप लोग डेफिनेशन लिखना चाहें तो लिख लो कि लिखो लिखो जिन alcohol में जिन alcohol में O H group secondary carbon atom से जुड़ा होता है सेकेंडरी alcohol कहलाते हैं। ओके, अब इसका हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, एग्जाम्पल के बतौर अगर आप उसमें एग्जाम्पल अगर मेंशन करें तो एग्जाम्पल जैसे यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, एग्जाम्पल है C H three C H C H three और ओ एच। ओके, कहीं समझ ना आए तो पीछे बैक करके इसको एक बार रिपीट कर लेना वीडियो को। अब देखिए यहाँ पे जैसे सेकेंडरी monohydric alcohol, अब इसको देख लीजिएगा। अब ये मैंने क्या बोला, सबसे पहले आपको ओ एच को पकड़ना है, ओ एच को पकड़ लिया। अब इस O H से पूछा भैया कि तुम्हारा कनेक्शन कितने कार्बन से, तो सीधे ये बताएगा कि भैया हमारे इससे, तो इस ये वाला O H हो गया, इसका अटैचमेंट इस वाले कार्बन से। अब इसका अटैचमेंट देखो, इधर कार्बन से और इधर कार्बन से, तो इसका अटैचमेंट दो कार्बन से, एक आपका लेफ्ट साइड में है और एक राइट साइड में। तो इस वाले कार्बन को क्या कहेंगे, सेकेंडरी कार्बन। एक मैं वीडियो बना दूंगा उसमें प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी, ये जो आपके क्लासिफिकेशन है कार्बन का, ठीक है, तो उसमें सारा समझ में आ जाएगा। फिलहाल मैं पूरी दम लगा रहा हूँ समझाने के लिए कि primary monohydric alcohol क्या होते हैं, कि जिन alcohol में O H group primary carbon atom से जुड़ा होता है प्राइमरी alcohol कहलाते हैं। जैसे एग्जाम्पल है O H है, ये वाला कार्बन, इसका अटैचमेंट इससे है। क्लियर, O H को लेना है, O H का पड़ोसी कार्बन लेना, फिर उससे पूछना कि भैया तेरी जान पहचान कितने कार्बन से, बता रहा एक। इसको पकड़ना है O H, अब O H का पड़ोसी कार्बन ये हो गया, अब इससे पूछना तेरी जान पहचान कितने लोगों से, तो बताएगा दो से, तो ये हो गया आपका सेकेंडरी कार्बन। ओके, अब आगे बढ़ते हैं और इसी आगे बढ़ने में हम लेते हैं टर्सरी monohydric alcohol. तो नंबर तीन आप लोग डाल लीजिएगा, Tertiary monohydric alcohol. क्या डालेंगे आप लोग? Tertiary monohydric alcohol. तो नंबर तीन मैं इसको शॉर्ट फॉर्म ऐसे लिखूंगा, tertiary monohydric alcohol. Copy pen साथ में भैया रखिएगा, टर्सरी मोनोहाइड्रिक alcohol. ओके, अब टर्सरी मोनोहाइड्रिक alcohol में क्या हो जाएगा, थोड़ा सा इसका पह, जान पहचान में इसको इस टाइप से सी ओ एच। अब आप एक चीज़ लगातार देख रहे हो कि प्राइमरी में क्या आया, C H two O H, वहाँ हाइड्रोजन कितने थे, दो। सेकेंडरी में हाइड्रोजन कम हो गया, कितना रह गया, एक, सी एच ओ एच, और टर्सरी में गायब हो गया। ये इसकी क्या हो गई, खास पहचान। क्या हो गई इसकी खास पहचान। क्लियर। इसको मैंने थोड़ा सा इसको ऐसे बना देता हूँ, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा ये आपका है टर्सरी मोनोहाइड्रिक alcohol. डेफिनेशन लिखना चाहें लिख लो, लिखो जिन alcohol में O H group tertiary carbon atom से जुड़ा होता है टर्सरी alcohol कहलाते हैं। ओके, इसका एग्जाम्पल देख लीजिएगा। एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल है C H three C C H three C H three और ओ एच। समझ में आने लगा होगा आप लोगों को, ठीक है ना। तो क्या करें, ये आपका है टर्सरी कार्बन एटम, मैं लिख रहा हूं टर्सरी कार्बन एटम। देखिए सबसे पहले क्या करना है, O H को पकड़ना है, O H का पड़ोसी कार्बन ही है। अब इस कार्बन से पूछेंगे भैया तू कितने कार्बन जुड़ा है, तो ये बताएगा तीन से, एक दो तीन। तो ये क्या बन गया आपका टर्सरी कार्बन एटम। तो हमने ये थोड़ा सा इसको समझा कि मोनोहाइड्रिक alcohol का पहला प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी। क्लियर। दोबारा मैं यहाँ पे थोड़ा सा की बना रहा हूँ, की पॉइंट थोड़ा सा समझिएगा, ठीक है, और इसको साथ साथ में नोट करते भी रहिएगा। मैं यहाँ पे की पॉइंट थोड़ा सा बता रहा हूँ समझने के लिए आपके। इसको मैं यहाँ पे बॉक्स में ये बनाऊंगा, ये देखिएगा की पॉइंट क्या है कि जहाँ पे C H two O H group दिखाई दे, ये क्या बन गया आपका प्राइमरी alcohol. बहुत सारे कंपाउंड होते हैं, पूछ लेता सामने वाला कि बताइए प्राइमरी alcohol है सेकेंडरी, तो ध्यान रखिएगा C H two O H primary. Okay, इसके बाद सी एच ओ एच ये आपका कहाँ चला जाएगा, सेकेंडरी alcohol में, और आपका सी ओ एच ये कहाँ चला जाएगा आपका टर्सरी alcohol में। तो थोड़ा सा एक ही ध्यान रखना, ये जो ग्रुप मैंने बता दिए थोड़े से ध्यान रखिएगा। C H two O H primary alcohol, C H O H secondary alcohol और सी ओ एच ये आपका हो गया टर्सरी alcohol. ओके, अब हम बात करेंगे फोर्थ पॉइंट में आपका एलाइलिक alcohol. अब बात आ रही है कि सर इसका हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री कैसे हो गया, तो आपने हाइब्रिडाइजेशन पढ़े होंगे अलेवेंथ में, ट्वेल्थ में, बीएससी फर्स्ट ईयर में। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं समझाने का प्रयास करूँगा। C H two double bond C H C O H, अब इसको हम ओपन कर रहे हैं, ओपन ये कर रहे हैं, यहाँ पे कितने हाइड्रोजन। तो हमारा चौथा जो alcohol का मोनोहाइड्रिक का टाइप चल रहा था वो है एलाइलिक alcohol. एलाइलिक alcohol में हम बात करेंगे, ये वाला ध्यान रखिएगा C H two C H C H two O H. तो इन alcohol में कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड से अगले एस पी थ्री संकरित कार्बन एटम से ओ एच ग्रुप में जुड़ा होता है। यानी कहने का अर्थ है कि जो ओ एच ग्रुप है उसका अटैचमेंट कैसे होगा, उसका अटैचमेंट होगा कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड से नेक्स्ट वाला कार्बन, और ध्यान रखिएगा कार्बन कार्बन डबल के नेक्स्ट वाला कार्बन और उस कार्बन का हाइब्रिडेशन कितना होगा एस पी थ्री। उस S P three carbon atom से कौन जुड़ा होगा, ओ एच। ये एलाइलिक की खास पहचान है। और तमाम एग्जाम्पल ले सकते हैं, हालांकि हम पांचवा टाइप लेंगे बेंजाइलिक alcohol. कौन सा alcohol, बेंजाइलिक alcohol. तो ध्यान रखिएगा। तो अगला जो टाइप लेने जा रहे हैं वो आपका है बेंजाइलिक alcohol. क्या है आपका, बेंजाइलिक alcohol. और बेंजाइलिक alcohol के कुछ एग्जाम्पल्स, ठीक है, डायरेक्ट मैं एग्जाम्पल की बात करूंगा, ठीक है। तो ये मैंने एग्जाम्पल ले लिया और इस एग्जाम्पल में मैं यहाँ पे C H two O H ये देखिएगा, और एग्जाम्पल लेना चाहें तो ले सकते हैं, ये एग्जाम्पल ले लो आपका C H two C H two O H. अब देखिए बेंजाइलिक alcohol की खास पहचान देखिए कि हम क्या लेंगे, ओ एच ग्रुप लेंगे। क्या लेंगे हम लोग, ओ एच ग्रुप लेंगे। ये मैंने ओ एच ग्रुप ले लिया। इस ओ एच ग्रुप का अटैचमेंट इस वाले कार्बन से है और इस कार्बन का अटैचमेंट किससे, डायरेक्ट बेंजीन से है, यानी बेंजीन रिंग से है। ओके, ऐसे ही ये ओ एच ग्रुप है, इसके नेक्स्ट वाला ये कार्बन है, उसके नेक्स्ट वाला ये कार्बन है, उसका यानी कुल मिला के ओ एच ग्रुप का कहीं ना कहीं अटैचमेंट कार्बन से होता हुआ किससे होगा, बेंजीन रिंग से होगा, इसलिए ये टाइप बोला जाता है बेंजाइलिक alcohol. क्या बोला जाता है, बेंजाइलिक alcohol. और एक बात और आपको बताना चाहेंगे कि ये जो ओ एच ग्रुप इस वाले कार्बन से जुड़ा है, इसमें ओ एच ग्रुप ये वाले कार्बन से जुड़ा है, इन कार्बन का जो हाइब्रिडाइजेशन होता है भैया लोगों, ये क्या होता है, एस पी थ्री। क्या होता है, एस पी थ्री। और इसका भी क्या होगा आपका एस पी थ्री। चाहे आपको मैं अगर समझना है तो समझ लो कैसे होगा एस पी थ्री, तो इसको ज़रा देखिएगा। जैसे इसको ले लेते हैं, ये तो है एग्जाम्पल ना, ये तो सी सॉरी यहाँ पे आपका, अब देखिए हाइड्रोजन, इसको ओपन कर दीजिए। अब काउंट करिए, सिंगल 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 सिंगल, कितने सिग्मा बॉन्ड है, चार सिग्मा बॉन्ड है, कितना हो जाएगा एस पी थ्री। तो ओवरऑल बोलने का अर्थ है कि बेंजाइलिक alcohol में कहीं ना कहीं ओ एच का कार्बन से अटैचमेंट, और जो अटैचमेंट कार्बन होगा यानी ओ एच का अटैचमेंट कार्बन होगा और उस कार्बन का हाइब्रिडेशन क्या होगा, एस पी थ्री। ओके, तो इस लेक्चर में हमने बात कर ली है मोनोहाइड्रिक alcohol के कंप्लीट टाइप, जो भी टाइप सिलेबस में दिए हैं, primary monohydric alcohol, secondary, tertiary और एलाइलिक और बेंजाइलिक। अब हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में, जो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर होगा हमारा तीसरा, उसमें हम बात करेंगे इनके नॉमेनक्लेचर की, alcohol का नॉमेनक्लेचर, उनका कैसे नॉमेनक्लेचर किया जाता है, और उसी में हम लोग मेंशन करेंगे उसके alcohol का आइसोमेरिज्म देखेंगे। फिर उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है वो होगी आपकी methods of preparations. Okay, thank you for watching. ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए, लाइक करिए।